बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने पिछले लेक्चर से टॉपिक शुरू किया हुआ है कि Banking System के अंदर Multiple deposit creation कैसे होती है, और अगर उससे पिछले लेक्चर में चले जाएं तो हमने स्टार्ट लिया था कि एक बैंक के अंदर Deposit Creation कैसे होती है। तो हमारा रिजल्ट ये हुआ कि Deposit Creation अगर सिंगल बैंक हो तो उतना ही हो सकता है जितने उसके एक्सेस रिजर्व्स हैं, उसके मल्टीपल में नहीं हो सकता। लेकिन अगर जो ज़्यादा बैंक्स हों तो उसमें हमने देखा कि Multiple deposit creation हो रही है, यानी कि डिपॉजिट्स वन बिलियन का टोटल रिजर्व क्रिएट हुआ था जबकि उससे ज़्यादा बिलियन के डिपॉजिट्स क्रिएट हो गए। इसका मतलब ये है कि बैंक्स ने जब एक बैंक ने लेंड कर दिया रिक्वायर्ड रिजर्व रखने के बाद, बाकी लोन दे दिया किसी कस्टमर को, उसने अगले बैंक में चेक प्रेजेंट कर दिया, उसके अंदर रिजर्व्स ट्रांसफर हो गए और उसका Deposit क्रिएट हो गया, उसने उसके रिक्वायर्ड रिजर्व रख के फर्दर लोन दे दिया, ये प्रोसेस चलता रहा। एक बेसिक सा क्वेश्चन है, अगर बैंक बी जिसमें उस कस्टमर ने अपना चेक प्रेजेंट किया था जिसने बैंक ए से लोन लिया था और उसने उसके बदले में गुड्स एंड सर्विसेज परचेज की थी, तो वो सेलर गुड्स एंड सर्विसेज का उसका अकाउंट बैंक बी में था। तो सवाल यह है कि बैंक बी जो है वो अगर बैंक आगे लेंडिंग ही ना करता, उसके जो एक्सेस रिजर्व्स क्रिएट हो गए वो लेंडिंग ही ना करता बल्कि उसे गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट कर देता, तो फिर ये प्रोसेस कैसे चलता? तो याद रखें, इससे Multiple deposit creation पे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर बैंक कस्टमर को लेंड करे तो भी हो सकता है, या सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट कर दे उससे भी वही Multiple deposit creation होगी, क्योंकि बेसिक पॉइंट ये ज़हन में रखें कि कस्टमर को लोन देना एक तरीका है, वो भी बैंक की इन्वेस्टमेंट है, और सिक्योरिटीज में इन्वेस्टमेंट का मतलब भी तो गवर्नमेंट को लोन देना है। तो अगर कमर्शियल बैंक गवर्नमेंट की सिक्योरिटी में इन्वेस्ट करे जो उसके पास एक्सेस रिजर्व्स पड़े हैं, या किसी कस्टमर को लोन दे दे, Multiple deposit creation एक जैसी होगी, उससे उस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। उसकी एग्जाम्पल के लिए हम सिर्फ बैंक बी का देख लेते हैं, आगे सी डी ई नहीं देखेंगे। तो बैंक बी को ही अगर देख लें कि बैंक बी की बैलेंस शीट क्या हुई थी इनिशियली, वो तो हमें पता है कि उसने वन बिलियन रुपीस का उसके अंदर Deposit क्रिएट हो गया था। अब चूंकि Deposit क्रिएट हुआ था क्योंकि एक कस्टमर ने चेक Deposit किया था वन बिलियन रुपीस का, जिसने गुड्स एंड सर्विसेज सेल की थी उस बंदे को जिसने बैंक ए से लोन लिया था। ये तीन लेक्चर्स को सीक्वेंस में आपने देखा। इसका मतलब यह है कि वो जो वन बिलियन का Deposit क्रिएट हुआ है, रिक्वायर्ड रिजर्व्स के मुताबिक अगर वो टेन परसेंट है तो पॉइंट वन बिलियन तो Central Bank के पास चला जाएगा रिक्वायर्ड रिजर्व्स के तौर पर। बाकी जो पॉइंट नाइन बिलियन रुपीज हैं ये क्या हो जाएगा, ये कमर्शियल बैंक बी जो है उसके एक्सेस रिजर्व्स हैं जिसको वो होल्ड नहीं करना चाहता। लेकिन अब अगर ये कस्टमर को लेंड ना करे और उसकी जगह सिक्योरिटी परचेज कर ले तो सिर्फ बैलेंस शीट में इतना फर्क पड़ेगा कि एसेट साइड पे पहले loan point one point nine billion rupees का लिखा हुआ था, अब सिक्योरिटीज लिख दी हैं पॉइंट नाइन बिलियन रुपीज हैं, दोनों प्लस साइन के साथ। इसका मतलब है उसका एसेट इंक्रीज होगा अगर वो कस्टमर को लोन दे या गवर्नमेंट की कोई सिक्योरिटी परचेज कर ले या इवन किसी और तरह की सिक्योरिटी परचेज कर ले, दोनों सूरतों में उसका नेट इफेक्ट एक ही होगा कि उसके एसेट पॉइंट नाइन बिलियन रुपीस से इंक्रीज होंगे। इसका मतलब है चाहे बैंक सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट करे या कस्टमर्स को लोन दे, इससे Multiple deposit creation पे कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक हो गया, यही हमारा मेन रिजल्ट है। यही अगली स्लाइड में मैं आपको शो कर रहा हूं कि bank can invest excess reserves in loans or securities, effect on deposit creation remain same. It doesn't matter कि बैंक किसको लेंड कर रहा है या कहां इन्वेस्टमेंट कर रहा है, उसके ऊपर जो उसकी Deposit Creation है उस पर फर्क नहीं पड़ेगा। अब जो हमें बात, अब हम कंक्लूड करें जो कुछ हमने तीन लेक्चर्स में सीखा, उससे नेट रिजल्ट जो हमें मिल रहा है वो ये कि अगर सिस्टम में एक ही कमर्शियल बैंक हो तो फिर उसकी लेंडिंग कैपेसिटी जो है that is determined by holding of its own reserve, excess reserve. जो उस कमर्शियल बैंक के एक्सेस रिजर्व होंगे उतनी उसकी लेंडिंग कैपेसिटी होगी, वो सिर्फ उतना लोन दे सकता है। क्यों? उसके बाद एक्सेस रिजर्व उस बैंक से निकल जाते हैं लोन की फॉर्म। लेकिन अगर कमर्शियल बैंक एक नहीं है, ज्यादा हैं, तो याद रखें कि वो जो एक्सेस रिजर्व्स निकल गए लोन की फॉर्म में, वो किसी और बैंक में जाके डिपॉजिट बन गए। क्योंकि वो एक्सेस रिजर्व ने बैंक बी को या उस बैंक को तो छोड़ दिया, लेकिन Banking System से तो नहीं निकले ना, किसी और बैंक में जाके डिपॉजिट बन गए। इसलिए फर्दर Deposit Creation होती रहेगी जब तक कि एक्सेस रिजर्व्स पूरे Banking System में खत्म नहीं हो जाते। तो इसका मतलब यह सिंगल बैंक के केस में lending capacity is constrained by excess reserve holding of that bank, and in the case of banking system lending capacity of the whole banking system is determined by the excess reserves of whole banking system. चूंकि हर एक में रिक्वायर्ड रिजर्व हर स्टेप पे कटते जा रहे हैं, तो आगे चलते चलते एक स्टेप ऐसा भी आएगा जिसमें एक्सेस रिजर्व जीरो हो जाएंगे, वहां पे फर्दर लेंडिंग स्टॉप हो जाएगी, वहां पे Multiple deposit creation स्टॉप होगी, लेकिन तब तक Banking System में बहुत सारे डिपॉजिट्स क्रिएट हो चुके होंगे और टेन परसेंट ही अगर रिक्वायर्ड रिजर्व रहे, रिक्वायर्ड रिजर्व रेशो जो हमने इस मॉडल में अस्यूम की हुई है, तो आपकी कैलकुलेशन मैंने आपसे यहाँ पे कुछ शो करनी है कि बैंक ए के डिपॉजिट्स में कोई इंक्रीज नहीं हुआ था, उसके तो रिजर्व्स इंक्रीज हुए थे और फिर उसने लोन दिया तो डिपॉजिट भी इंक्रीज हुए, लेकिन वो फौरी कस्टमर ने विड्रॉ कर लिए, तो इसके उसमें नहीं, लेकिन इसके जो लोन्स हैं वो इसने लोन दे दिया था ना कस्टमर को, तो वन बिलियन का इसका लोन एसेट में आ जाएगा, लेकिन इसके पास डिपॉजिट्स नहीं। बैंक बी का क्या हुआ कि उसमें वन बिलियन का डिपॉजिट इंक्रीज हो गया है, लेकिन उसने लोन वन बिलियन नहीं दिया क्योंकि उसमें से रिक्वायर्ड रिजर्व्स पहले कट गया और उसने पॉइंट नाइन बिलियन का लोन दिया। ठीक हो गया। और जो रिक्वायर्ड रिजर्व्स हैं वो पॉइंट वन बिलियन के थे। फिर जो बैंक सी था उसने क्या किया, पॉइंट नाइन बिलियन का जो उसके पास डिपॉजिट एक्स्ट्रा आया वो उसमें से रिक्वायर्ड रिजर्व्स point zero nine billion cut गए और पॉइंट एट वन को उसने लोन दे दिया। फिर बैंक डी के पास पहुंचा, फिर ई के पास पहुंचा, फिर एफ, फिर जी के पास। आप देखें ये प्रोसेस चलता जा रहा है, हर स्टेप पे डिपॉजिट्स में फर्दर इंक्रीज कम होता जा रहा है, हर स्टेप पे जो रिजर्व्स में फर्दर इंक्रीज है वो कम होता जा रहा है, हर स्टेप में जो लोन्स में फर्दर इंक्रीज है वो कम होता जा रहा है। क्यों? हर स्टेप पे रिक्वायर्ड रिजर्व्स टेन परसेंट कट जाते हैं, तो टेन परसेंट से अगले स्टेप के लिए हर अमाउंट कम हो जाती है, लेकिन कम होती है, जीरो तो नहीं होती। ये प्रोसेस चलता जाएगा। इस टेबल में जी तक लिखा है और अभी तक जो है ये प्रोसेस चल रहा है, अभी भी रिजर्व्स ऐड हो रहे हैं। तो जब तक एक्सेस रिजर्व जीरो नहीं हो जाते ये प्रोसेस चलता रहेगा। और वो कहां जाके स्टॉप करेगा कि अगर रिक्वायर्ड रिजर्व रेशो टेन परसेंट है तो ये जाके स्टॉप करेगा जब टोटल लोन्स टेन बिलियन रुपीस के हो जाएंगे। इसका मतलब है वन बिलियन का रिजर्व क्रिएट किया था Central Bank ने ओएमओ के थ्रू, और टेन बिलियन की मार्केट में मनी सप्लाई बढ़ गई है एम वन या एम टू की डेफिनेशन के मुताबिक। इसका मतलब यह है कि Central Bank की Monetary Base बढ़ाने से जो मनी सप्लाई एम वन या एम टू बढ़ी है वो उतनी नहीं बढ़ी जितना इनिशियल स्टेप में Monetary Base बढ़ती है, बल्कि उसके मल्टीपल में बढ़ती है। इसलिए हम इसे कहते हैं multiple deposit creation. Thank you.